नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। आइए नजर डालते हैं खबरों की ओर। उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ के बाबूगढ़ क्षेत्र में श्यामपुर जट में महर्षि कश्यप आशीर्वाद महारैली का आयोजन किया गया।
जिसमें उपस्थित जन सैलाब को मुख्य अतिथि भाजपा प्रदेश कार्य समिति के सदस्य ओ बी सी मोर्चा बिहार प्रभारी रायपुर के सांसद नरेंद्र कुमार कश्यप इन्होंने संबोधित किया व महारैली में आशीर्वाद देकर महर्षि कश्यप महाराजा निषाद राज के प्रति अपनी राय व्यक्त की है। रैली में कश्यप समाज का भरपूर समर्थन देखने को मिला। कश्यप निषाद जयंती पर आए जन समूह को हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए नरेंद्र कश्यप ने कहा कि भारत की संस्कृति ही भारत की पहचान है, जहां पर अलग अलग धर्मों वर्गों के लोग एक दूसरे की संस्कृति का सम्मान करते हैं, वही देश की सामाजिक व्यवस्था को मजबूत करते हैं, क्योंकि महर्षि कश्यप सृष्टि के रचनाकार माने जाते हैं और लोग उनके प्रति सम्मान का भाव विचार रखते हुए अपनी आस्था को व्यक्त करते हैं। वहीं नरेंद्र कश्यप ने आगे बताया कि देश व प्रदेश की वर्तमान सरकार विकास की दिशा में तेजी से अग्रसर है। तरक्की व विकास के नए आयामों पैदा करते हुए किसानों के हितों की सरकार ने प्राथमिकता देते हुए किसानों के विरोध को भी शांत करके देश की सरकार अपनी जिम्मेदारी को निभाने में सफल रही है। वहीं महारैली में आए समर्थकों के समर्थन को देखकर ऐसा लगता है कि नरेंद्र कुमार कश्यप दो हज़ार बाईस विधानसभा चुनाव में अपने हाथ आजमा सकते हैं।
कार्यक्रम का आयोजन किया है, थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे।
बिल्कुल, आज मैं सबसे पहले चूंकि पूरे देश के अंदर महर्षि कश्यप निषाद राज जयंती के भव्य आयोजन भारतवर्ष में हो रहे हैं, इस बहुत ही पावन अवसर पे मैं समस्त देशवासियों को, अपने हापुड़ जनपद जनपदवासियों को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। जहां तक आज के आ, आयोजन का प्रश्न आपने किया है, आज का आयोजन चूंकि आशीर्वाद महारैली के रूप में तमाम हापुड़ जनपद के संभ्रांत लोगों ने महर्षि कश्यप की जयंती मनाने के लिए किया और आज हमें खुशी है कि पहला आयोजन हमारा यहाँ पे बड़े पैमाने पर कामयाब हुआ और मुझे आशा है कि भविष्य में भी मेरी क्षेत्र की जनता का आशीर्वाद और समर्थन हमारे साथ जुटा रहेगा। और मैंने आज मंच से इस बात को संकल्पित होके कहा है कि जो भी राजनीतिक जीवन हमारा देश प्रदेश में गुजरा है, बाकी का सारा जीवन हम हापुड़ जिले के सर्वांगीण विकास के लिए, क्षेत्र की जनता के लिए गुजारना चाहते हैं। पार्टी जो भी जिम्मेदारी, जो भी काम हमको देगी, उसको पूरी निष्ठा ईमानदारी से निभाते हुए हम अपने क्षेत्र की जनता के लिए हर काम करने की कोशिश करेंगे। और खुशी की बात है, भगवान महर्षि कश्यप सप्त ऋषियों में श्रेष्ठ ऋषि के रूप में उनको हमारे ग्रंथों में उनको पुकारा गया, जिन्होंने सृष्टि की रचना करके इस सर्वांगीण संसार की रचना की है। महाराजा निषाद राज के बारे में तमाम रामायण में, गीता में, भारत में सब जगह इस बात का जिक्र आया है कि महाराजा निषाद राज भारत की संस्कृति का प्रतीक थे। यानी महर्षि कश्यप सृष्टि के रचयिता, महाराजा निषाद राज संस्कृति की पहचान थे। तो ये दोनों नाम हमारे देश की संस्कृति और सृष्टि से जुड़े हुए हैं, जो हमारे देश के लिए बहुत ही महान, बहुत लंबा भी
अभी हम लोग यही पंडाल।
ब्रह्मा जी के मरीच, मरीच के कश्यप जी थे, ठीक है,
बहुत बहुत लंबा बहुत लंबा विषय है। इस पे इस पे कभी भी लंबे से विस्तार से चर्चा कर लेंगे।
मैंने बता दिया।
मैंने संक्षिप्त में ये कहा कि संसार के सप्त ऋषियों में श्रेष्ठ ऋषि के रूप में हमारे वायु पुराण में, हमारे रामायण में, हमारे महाभारत में भगवान महर्षि कश्यप जी को उद्धृत किया गया है, जिनको सृष्टि के रचयिता के रूप में देखा गया है। तो सृष्टि के रचयिता और
INBCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में महर्षि कश्यप की जयंती समाजवादी पार्टी के पूर्व जिला अध्यक्ष एवं पूर्व राज्य मंत्री सुधाकर कश्यप के नेतृत्व में बड़े ही धूमधाम से मनाई गई।
इस अवसर पर मीडिया से बात करते हुए पूर्व राज्य मंत्री सुधाकर कश्यप ने कहा कि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने अपने शासनकाल में जो कश्यप समाज के साथ साथ सारी छोटी बड़ी जातियों को सम्मान देने का काम किया, वह आज की सरकार में कहीं देखने को नहीं मिल रहा है। आते जाते एक तक्षक समाज के युवक की हत्या हो जाती है तो वर्तमान सरकार उस तरफ कोई ध्यान नहीं देती, बल्कि जब किसी अन्य की हत्या हो जाती है वर्तमान सरकार पचास लाख का मुआवजा देने का काम करती है। यह बड़ी ही दुर्भाग्य की बात है। आज की बात करें या निषाद राज की बात करें, समाजवादी पार्टी ने अपने कार्यकाल में भरपूर सम्मान देने का काम किया है। चाहे कन्या या धन की बात हो या फिर एम्बुलेंस या फिर हंड्रेड डायल की सुविधा, सभी समाजवादी पार्टी के मुखियों ने अपनी कथनी करने में कोई भेदभाव न करते हुए जनता को देने का काम किया। आज जनता इस जयंती के अवसर पर समाजवादी पार्टी की तरफ एक टके लगाए बैठी है और दो हज़ार बाईस में समाजवादी पार्टी इस प्रदेश में बड़े स्पष्ट बहुमत की सरकार बनाने जा रही है।
आपकी मेमोरी को साफ समझते हुए मैं ये सच मान लूं कि आप जो कह रहे हैं वो सही है।
नहीं हो सकता है मैं गलत हूँ, आप आप स्पष्ट कीजिए।
तो कोई प्रमाण हो तो मैं उस पर चर्चा करूं। जिस विषय पर कोई प्रमाण ना हो, कहने भर से काम नहीं चलता है। मुझे आप बताइए कि, कि ये चीज़ है, लेकिन समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय अखिलेश यादव जी ने जो काम किए हैं वो जगजाहिर है। वो आपको भी पता है कि एक सौ आठ एम्बुलेंस समाजवादी पार्टी के शासनकाल में आई, हंड्रेड डायल समाजवादी पार्टी के शासन में काल में आई, कन्या विद्याधन समाजवादी पार्टी के शासनकाल में आया। महर्षि कश्यप जी की जयंती के शुभ अवसर पर जो मैं कहना चाहता हूं मुख्य मुद्दा वो है, आप इसे दाएं बाएं ले जा रहे हैं, ले जाइए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मेरा अभी भी आपसे कहना है कि महर्षि कश्यप जी के और सत्रह जातियों को जो सम्मान दिया वो समाजवादी पार्टी ने दिया। क्यों भाई भारतीय जनता पार्टी कहती थी कि सबका साथ और सबका विकास, कहाँ है वो सबका साथ और सबका विकास? क्या हमारे मछुआरा समुदाय के लोगों ने, जो भारत के अंदर साढ़े सत्तर प्रतिशत निवास करने वाली जाति के लोग हैं, क्या उन्होंने इस भारतीय जनता पार्टी को सहयोग नहीं किया? जहां अगर कोई हत्याकांड गरीब के साथ होता है तो कोई मतलब नहीं, अगर तिवारी हत्याकांड लखनऊ जैसे शहर में हो जाता है तो पचास लाख रुपए मिल जाते हैं, एक सरकारी नौकरी मिल जाती है, एक गजेटेड एक बंगला मिल जाता है। और एक कश्यप की अगर हत्या हो जाती है पुलिस की मौजूदगी में जनपद मेरठ के थाना भावनपुर के ग्राम कुलीमानपुर में पुलिस की मौजूदगी में मारा जाता है तो उसके परिवार को रक्षा सुरक्षा नहीं होती है। हाल ही में सहारनपुर के अंदर सरसावा थाना क्षेत्र में कश्यप समाज पर गोलियां चलाई जाती हैं, काफी गंभीर रूप से घायल हैं, उसके परिवार को रक्षा सुरक्षा तक नहीं दी जाती है। एलम गांव में एलम गांव में पुलिस पीट पीट कर कश्यप की हत्या कर देती है और कोई कार्रवाई नहीं है, कोई मुआवजा नहीं है। ये बातें कहाँ, ये स्पष्ट है, ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूँ मैं, हवा में प्रश्न का उत्तर नहीं दे रहा हूँ आपको, ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूँ। अगर कश्यप समाज के लोग आज अपना खून का कतरा दे देकर भी हम लोग आदरणीय अखिलेश यादव का ऋण अदा नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने हमारे महर्षि कश्यप जी को सम्मान दिया और उन्होंने महर्षि कश्यप जयंती की छुट्टी गजटेड घोषणा करने का काम किया और इस मछुआरा समाज के लोगों को रोजी रोजगार से लेकर सरकार में भागीदारी तक देने का काम समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने करने का काम किया है। हमारे लिए सर्वोपरि अखिलेश यादव हैं, हम उनका बारंबार धन्यवाद करते हैं जिन्होंने हमारे महापुरुषों को सम्मान दिया, हम उनको सम्मान देने का काम करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, जय समाजवाद, महर्षि कश्यप जिंदाबाद।
INBCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट।
उत्तर प्रदेश के महोबा में शिक्षा विभाग के एक आला अधिकारी द्वारा प्रधानाचार्य को गाली दिए जाने का ऑडियो वायरल होने से खासा हड़कंप मचा हुआ है। प्रतिक्रिया के तौर पर माध्यमिक शिक्षक संघ ने लामबंद होकर पीड़ित प्रधानाचार्य की निलंबन वापसी की मांग करते हुए जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा।
मामला जनपद महोबा के आनंद उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बिलवई का है, जहां तैनात प्रधानाचार्य ब्रजभूषण वर्मा ने जिला विद्यालय निरीक्षक सुरेश प्रताप सिंह पर गाली गलौज करने और आयोग से आए एक अध्यापक की ज्वाइनिंग का दबाव बनाए जाने का आरोप लगाया है। ऑडियो वायरल होने के बाद प्रधानाचार्य के समर्थन में माध्यमिक शिक्षक संघ महोबा द्वारा जिलाधिकारी को अवगत कराए जाने के साथ ही शहर कोतवाली में एक शिकायती प्रार्थना पत्र सौंपा गया है। वहीं जिला विद्यालय निरीक्षक ने जाति सूचक टिप्पणी किए जाने की बात को नकारते हुए प्रधानाचार्य बृजभूषण वर्मा पर पिछले एक माह से लगातार आयोग के आदेश की अनदेखी और अवहेलना का आरोप लगाया है, जबकि बीते इकतीस मार्च और तीन अप्रैल में प्रधानाचार्य को विभागीय तौर पर
आदेशित किया गया था। उन्होंने बताया कि ज्वाइनिंग कार्य में हीला हवाले किए जाने और बार बार बुलाए जाने के बावजूद कार्यालय में उपस्थित न होने पर निलंबन की कार्रवाई की गई है। हाँ, गुस्से में कुछ अपशब्द जरूर निकले गए हैं, जिस पर उन्होंने खेद व्यक्त करते हुए अपने शब्दों को वापस लेने की बात कही है।
आए हुए हैं, जबकि विद्यालय में रिक्त पद उन्नीस सौ दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में मतलब श्री नत्थू प्रसाद पटेल गारौली से ट्रांसफर होकर आए, तो उसके द्वारा मतलब पद भरा जा चुका था। इसके पश्चात डी आर साहब के द्वारा मेरे पर जबरदस्ती दबाव डाला जाता रहा बार बार, और अपने हिसाब से पुष्पेंद्र जो वहाँ के बाबू हैं उन्होंने लेटर टाइप कराया, मुझसे जबरदस्ती दस्तखत करवाए और मुझे धमकाते रहे। इसके पश्चात उन्होंने मुझे गाली गलौज भी किया डी आर साहब ने, और कल उन्होंने फिर फिर दोबारा मेरे पर दबाव डाला कि तुम ज्वाइन कराओ नहीं तो सस्पेंड कर दूंगा। मैं अभी पुष्पेंद्र से कहता हूँ, श्री श्री मान जिला विद्यालय निरीक्षक सुरेश प्रताप सिंह, और उन्होंने कहा कि अभी पुष्पेंद्र बाबू से।
कौन धमकी दे रहा था?
लोग से उससे आयोग से चयन बोर्ड से एक संस्कृत में यहाँ पर एक टीचर इंटीग्रेट में आए थे और लगभग एक उनको प्रधानाचार्य को ये आदेश दिया गया था कि इनको जो चयन बोर्ड से चयनित होकर अभ्यर्थी आए हैं इनको आप ज्वाइन करा लीजिए और उस रिपोर्ट को हमारे पास भेज दीजिए, हम उसको आगे भेज देंगे। लेकिन लगभग एक महीने से जो नए टीचर नीरज त्रिपाठी जी आए हैं उनको एक महीने से उनको कह रहे हैं कि आज आइए, कल आइए, आज आइए, कल आइए, लगभग एक महीने होने जा रहा तो उसमें जो है ज्वाइन नहीं करा रहे थे। और शनिवार के दिन कुछ ऐसी बात हुई और चूंकि मेरा यहाँ ड्यूटी में आर ओ की ड्यूटी मेरी लगी हुई है तो यहाँ भी काम काफ़ी ज़्यादा है, उस वजह से कुछ हमारे मुंह से निकल गया काम की अधिकता के कारण या मानसिक रूप से हम यहाँ भी परेशान थे, कुछ हमारे मुंह से निकल गया और उसके लिए मुझे खेद है, मैं उस बात को अपना वापस लेता हूँ। और कोई भी जात सूचक शब्द का प्रयोग हमने नहीं किया। बार बार हम यही कह रहे थे जो नीरज त्रिपाठी जी आए हैं उनको ये डॉक्यूमेंट्स सब मूल कॉपी से चेक करके उनको ज्वाइन करा लीजिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं होगी। यही सब चीज़ें हमने उनको बताया था और लगभग एक महीने से वो ज्वाइन नहीं करा रहे थे। निलंबन तो आज हम चिट्ठी बनवा रहे हैं, उनका जो प्रिंसिपल साहब हैं उनका निलंबन हम वापस ले रहे हैं। और हमारा तीन साल लगभग यहाँ इस जनपद में होने जा रहा है, कभी भी किसी भी, चाहे वो अधिकारी हो, चाहे प्रिंसिपल हो, चाहे टीचर हो, चाहे बाबू हो, चाहे कर्मचारी, किसी के प्रति ऐसा कोई हमारा वक्तव्य कभी भी नहीं रहा है और ना रहेगा। अब ये चूँकि कुछ ऐसा ज्वाइन नहीं करा रहे थे, इसलिए थोड़ा सा इसमें इस तरह से सब लोग हो गए।
BCN news के लिए महोबा से नितिन नामदेव की रिपोर्ट। किसान नेता राकेश टिकैत आज जनपद हापुड़ के उबापुर गांव में किसान महापंचायत करने पहुंचे, जहां उन्होंने भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा और राजस्थान राज्य के अलवर जिले में अपने काफिले पर हुए हमले को लेकर उन्होंने कहा कि हमला करने वाले सभी लड़के बीजेपी के लड़के थे, उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज हुई है, चौदह लोगों की गिरफ्तारी उस मामले में हुई है। उन्होंने कहा कि हमने इस बारे में कहा था कि सभी हमला करने वाले लड़के पढ़ने वाले लड़के हैं, इससे उनका भविष्य ही खराब होगा। हमने उन्हें छोड़ने की अपील की थी और हम उन हमलावरों से भी मिलेंगे, जिस विचारधारा के तहत उन्होंने यह हमला किया उनसे भी बात की जाएगी। साथ ही corona वायरस के फैलते संक्रमण को लेकर किए गए सवाल पर उन्होंने कहा कि corona तो है ही नहीं, बंगाल में तो है ही नहीं corona, और शायद वह दिल्ली में आ जाएगा थोड़े दिनों में। जैसे ही नेता यहाँ पर आएंगे तब corona दिल्ली में आ जाएगा। और उन्होंने आगे कहा कि इनसे जनता बचकर रहे, आधा देश पहले बिक गया और बाकी का आधा देश अब बिक जाएगा। किसान आंदोलन के बारे में बोलते हुए उन्होंने कहा कि सरकार गलतफहमी में न रहे, यह शाहीन बाग का संघर्ष नहीं है कि corona के बहाने इस आंदोलन को उठवा देंगे, नहीं तो ये आंदोलन उठेगा और सरकार अपनी औकात में रहे, ना तो आंदोलन खत्म होगा और ना ही यह उठेगा। टिकैत ने आगे कहा कि सरकार चाहे corona का बहाना ले या लॉकडाउन लगा दे या देश में कर्फ्यू लगा दे या फिर कर्फ्यू या लॉकडाउन दोनों एक साथ लगा दे, धरना खत्म नहीं होगा।
हमें भी कोई ज्यादा जरूरी है, आएगी तो सरकार किसानों के पास में, एक आध साल में सुन लेगी सरकार।
नीचे कर ले बिल्कुल मुंह।
हम तो अभी दिसंबर तक का टाइम दिया, फिर आगे फिर बढ़ा देंगे,
जी। अगर अगर सरकार दिसंबर तक भी बात करने के लिए आगे नहीं आती तो आगे की।
दो हज़ार तेईस तक सुन लेगी तो ये दो हज़ार तेईस दिसंबर तक सुन लेगी।
जी। उत्तर प्रदेश में पंचायत चुनाव है, क्या इसका असर कहीं ना कहीं पंचायत चुनाव में भी दे, दे, देखने के लिए मिलेगा?
अब पंचायत चुनाव तो इंडिपेंडेंट चुनाव होता है, जो आदमी मेहनत करता है चालीस पचास गांव में उसको लोग वोट दे देते हैं, जो नहीं करता उसको।
नहीं, कहीं आपके आपके मन से अभी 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 बोला गया था आपके आने से पहले कि जो भी बीजेपी बीजेपी समर्थित प्रत्याशी उसको हराने का काम किसान करे,
हाँ क्या बोल रहा था? हाँ और क्या उसे समर्थन देने की बात करेंगे यहाँ से भाई, उनके खिलाफ आंदोलन चल रहा है, उनका समर्थन देने की बात करेंगे हम।
राकेश जी, आप पे जो हमला हुआ था राजस्थान में, उसका क्या क्या टिप्पणी है?
हाँ अब हुआ था वे बीजेपी के थे लड़के सारे,
तो कोई कानूनी कार्रवाई की गई है आपकी तरफ से?
उनके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज होगी थी, चौदह लोग पकड़े गए थे। हमने तो फिर कहा भाई क्यों पकड़ो, पढ़ने वाले बालक हैं, क्यों जीवन बर्बाद करो, इन्हें छोड़ दो। इनकी विचारधारा है, हम इनसे मिलेंगे, इनसे सबसे इनकी क्या विचारधारा थी, क्यों करा, उनको बताएंगे।
corona के बारे में क्या कहना आपका, जैसे corona दोबारा रहा?
corona तो है ही नहीं बंगाल में, है नहीं corona, शायद वो दिल्ली में आ जाएगा थोड़े दिन में। जैसे ही नेता यहाँ पर आओगे तो corona दिल्ली में आओगा, जनता बच कर रही हो। आधा देश पहले भी क्या, आधा देश अब का बिकेगा। सरकार गलत फहमी बना रहे हैं कि corona के बहाने इस आंदोलन को उठवा देंगे, ना ये आंदोलन उठेगा।
अपनी सरकार औकात में रहे ना आंदोलन खत्म होगा ना उठेगा। ये corona का ले लो बहाना, ये लॉकडाउन लगा लो या देश में कर्फ्यू लगा लो या कर्फ्यू और लॉकडाउन इकट्ठा लगा लो, धरना खत्म नहीं होता
तो क्या तो क्या आपकी नजरों में फिर corona नहीं है?
ना। corona का बाप भी आ जाओ जब भी धरना नहीं खत्म नहीं होता।
BCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। पाँच हजार रुपए की नगद रिश्वत के साथ पटवारी गिरफ्तार। सागर लोकायुक्त की कार्रवाई, नामांतरण के एवज में मांगी थी रिश्वत।
मामला शाहनगर राजस्व अनुविभाग अंतर्गत चंद्रावल एवं नांदन हल्का का है, जहां पर आज सागर लोकायुक्त विजिलेंस टीम ने बड़ी कार्रवाई कर हल्का पटवारी देवेंद्र प्रजापति को पाँच हजार रूपए की नकद रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि हल्का पटवारी पूर्व में शाहनगर तहसील अंतर्गत रघोली ग्राम में पदस्थ थी, जहां पे वे सुर्खियों में बने रहते हुए नजर आते थे। प्रकरण के संबंध में फरियादी सुरसिंह लोधी, पिता कामला प्रसाद लोधी, उम्र चौबीस वर्ष निवासी रैयासाटा ने बताया था कि उनकी पारिवारिक छह एकड़ की जमीन जो कि चंद्रावल हल्का में है, उसके नामांतरण के लिए वे पिछले छह महीनों से परेशान थी, जिसके एवज में हल्का पटवारी देवेंद्र प्रजापति द्वारा रुपयों की मांग की गई थी, जिसकी शिकायत फरियादी ने पच्चीस मार्च को सागर लोकायुक्त कार्यालय में की थी, जिसको आज पाँच अप्रैल सोमवार को सागर लोकायुक्त ने दोपहर तीन बजे के लगभग धर दबोचा है और भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम की विभिन्न संगीन धाराओं के तहत अग्रिम कार्रवाई शुरू कर दी है।
तो क्या नाम भैया?
सूर सिंह लोधी, ग्राम रैया संखा।
क्या मामला था?
मामला था आपसी ज़मीन का बंटवारा होना था, जिसमें पटवारी मेरे से पाँच हज़ार रुपये मांग रहा था।
कौन पटवारी?
देवेंद्र पटवारी, हल्का नांदन और चंद्राल।
कौन से हल्का से हैं? तो कितने दिन से आपका ये नामांकन की प्रक्रिया जो होना थी, कितने दिन से लंबित है?
छः सात महीने हो गए लगभग।
आप छः सात महीने से परेशान थे, तो आपने इसकी सूचना वरिष्ठ कार्यालय में दी थी कि डायरेक्ट लोकायुक्त टीम सागर को दी थी?
जी। डायरेक्ट मैं लोग वहाँ गया सागर।
अच्छा, तो ये आपसे ये पूछना चाहते हैं कि आपको ये प्रेरणा कहाँ से मिली कि हमें लोकायुक्त की कार्रवाई करवाना है?
इतना तो मैंने पढ़ा भी है कि हर विभाग की शिकायत होती है, तो मैंने इधर उधर से नंबर करके सागर तक पहुँचा।
अच्छा अच्छा। हम्म। अच्छा,
सागर में शिकायत की, उसके बाद यहाँ आया।
आपने कितनी तारीख को शिकायत की थी सागर में?
पच्चीस जीरो तीन दो हज़ार इक्कीस।
अच्छा, पच्चीस मार्च को की है और आज पाँच तारीख को यहाँ पर डायरेक्ट लोकायुक्त की कार्रवाई हुई है ना?
यस।
और शिकायत करते हुए आपको कैसा फील हो रहा है?
शिकायत करते हुए फील हो रहा कि भ्रष्टाचारी आजकल के नए युवा पढ़े लिखे हैं, लेकिन तो भी आगे नहीं आते हैं।
हम्म।
उनको आगे आना चाहिए और ऐसे भ्रष्टाचारियों को जड़ से उखाड़ना चाहिए।
तो आप ये लोगों को संदेश देना चाहेंगे?
यस।
जी
जिसमें हरदुआ में जो पटवारी हैं देवेंद्र प्रजापति,
जी।
मामला हल्का
आवेदक आवेदक सूर सिंह लोधी से अपनी ज़मीन के बंटवारे के के प्रकरण के संबंध में पाँच हज़ार रुपये की रिश्वत की मांग कर रहे थे।
जी।
उसको हमने तस्दीक किया, सही पाया। आज ट्रैप की कार्रवाई की गई और पटवारी देवेंद्र प्रजापति को हमने पाँच हज़ार रुपये की रिश्वत लेते हुए पकड़ा है और भ्रष्टाचार अधिनियम की धारा सात के तहत हम कार्रवाई कर रहे हैं।
अच्छा सर, तो सर इनको गिरफ्तार करके ले, ले जा रहे हैं कि सर जमानत?
अभी कार्रवाई जारी है।
सर, हरदुआ सेक्टर में यह पहली कार्रवाई है, तो सूर सूर सिंह आपके पास पहुंचा था कि फ़ोन से बात हुई थी?
नहीं नहीं, सूर सिंह शिकायत करने के लिए सागर आए थे और दिनांक पच्चीस तारीख को आखिर ने शिकायत की थी कि मुझसे ज़मीन के बंटवारे के संबंध में पटवारी देवेंद्र प्रजापति रिश्वत की मांग कर रहे हैं। तो उसके आवेदन देने पर पर हमने आगे की कार्रवाई की, उसको तस्दीक किया, सही होने पर आज कार्रवाई की। ठीक है,
अच्छा सर, तो रिश्वत कितने रुपए की मांगी है सर?
पाँच हज़ार रुपये की रिश्वत लेते हुए ट्रैप किया है।
INBCN news के लिए पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।
आठ माह से पट्टे के लिए ग्रामीण काट रहे दफ्तरों के चक्कर, नहीं हो रही सुनवाई। ग्रामीणों द्वारा जन सुनवाई में भी किया गया आवेदन, पर सिर्फ मिला आश्वासन।
मामला है आगर मालवा जिले की जनपद पंचायत सुसनेर में लगने वाली ग्राम पंचायत सालिया खेड़ी का, जहां पर विगत आठ महीने पहले गौशाला की जमीन को खाली करवाया गया था, जहां पर गरीब दिहाड़ी मजदूर जो अपनी झोपड़पट्टी बना रहे थे उनको बेघर कर दिया गया था। वहां पर ग्राम पंचायत द्वारा आश्वासन दिया गया था कि जल्द ही आपको दूसरी जगह प्लॉट काट कर पट्टा निर्धारित कर दिया जाएगा, पर आठ माह से ग्रामीण चक्कर काट रहे हैं। ग्रामीणों का कहना है कि हमारे द्वारा जन सुनवाई में कलेक्टर महोदय को भी आवेदन देकर पट्टे की मांग की गई थी। उन्होंने आश्वासन दिया था कि जल्द ही आपको पट्टे दिलवाए जाएंगे, पर आज की तारीख तक ना कोई पट्टा मिला है और ना ही कोई अधिकारी बात सुनने को तैयार है। हम गरीब लोग होकर मजदूरी पर निर्भर है तथा झोपड़ियों में रात बिताकर पूरे दिन मेहनत मजदूरी करते हैं। हमारे पास अन्य और किसी गांव में प्लॉट नहीं है तथा हम में से कोई प्लॉट या मकान लेने में सक्षम नहीं है। हमारे झोपड़ी मकान को तोड़े जाने के कारण से अन्य जगह आवासीय भूखंड दिलवाने के लिए कलेक्टर महोदय को आवेदन दिया गया था, पर अभी भी कोई सुनवाई नहीं हुई है।
सर, जो ये ग्राम सालियाखेड़ी में ये लोग आए थे अभी पट्टे के मामले में, क्या मामला है?
ये मामला है गौशाला से में ये बैठे हुए थे उस टाइम से, तो गौशाला से वो नपती वपती करी शासकीय जगह में बैठे थे, तो वहाँ से इनको उठा दिया।
जी। हम्म।
तो इनसे कहा था हमने कि कहीं भी बिठाएंगे तुम्हें, तो हमने भी नायब साहब से वो मांगी है दस बीघा, तो दस बीघा अगर वो नप जाएगी हमारे तो हम पट्टा दे देंगे।
तो तो इसमें चार सौ छब्बीस की जानकारी ली गई थी, तो नायब जी का कहना है कि वहाँ पर आबादी क्षेत्र है।
वो तो पुराना आबादी क्षेत्र है, पुराना में दे रखा और हमने दस बीघा और मांगी।
तो ये चार सौ छब्बीस में कितनी बीघा जमीन है अभी?
टोटल कितनी जमीन?
अभी ये ये है बाईस बीघा, बाईस साढ़े बाईस बीघा ज़मीन है अभी, जिसमें दस बीघा गौशाला में दे दी है।
साढ़े बाईस बीघा जमीन है। तो अब इन्होंने यहाँ सुशासन टीम में आके आवेदन दिया था ग्रामीणों ने, तो अब इनका क्या निराकरण निकला है?
पटवारी जी आए, पटवारी जी ने वो पंचनामा बनाया है और उसकी नपती की बोली है, दो चार दिन में नपती करवा दे और जहाँ भी जगह निकलेगी वहाँ दे दें।
क्या नाम है सर आपका?
श्याम मनोहर।
क्या समस्या आ रही है? आप ग्राम पंचायत आए हैं, किस विषय में आए हो?
हमारे गौशाला में जगह चल गई थी तो हमारे को आश्वासन दिया जा रहा था कि भाई तुम्हारे को दस दिन में दे देंगे, पर अभी साल भर हो गया तो हमारे को नहीं दे रहे।
कितने दिन हो गए आपको लगभग?
एक साल भर हो गया हमारे को।
कलेक्टर महोदय के यहाँ भी पहुंचे थे आप?
कलेक्टर साहब के यहाँ दो बार जाए या उन्होंने के नायब तहसीलदार साहब को बोली थी, पर नायब तहसीलदार साहब नहीं दे बेचारे,
नहीं तो नायब जी का क्या कहना है?
कहीं जवाब नहीं दिया उन्होंने, जवाब नहीं मिला।
कहीं जवाब नहीं दिया उन्होंने। हमारे पास भी जगह है, गए था नहीं, टप्पा में भी
आप गए थे टप्पे का टप्पा में गए थे सोयत कला,
गया था उसके भी बगल,
गए थे,
क्या बोला उन्होंने?
उन्होंने जवाब ही नहीं मिली वहीं कोई।
कहीं जवाब नहीं दिया सर, मिला ही नहीं हमको।
अब यहाँ आए हो आप तो पटवारी जी का क्या कहना है?
पटवारी जी ने पंचनामा तैयार किया है, आश्वासन दिया है हमारे को कि दो चार आठ दिन में जगह आवंटन करवा के।
मिल जाएगी, जवाब मिल जाएगा आपको।
तो आ, उनके आश्वासन से आप संतुष्ट हो?
अभी उन्होंने बोला नहीं कि तीन चार दिन में करवा देंगे,
अगर तीन चार दिन में नहीं होता है तो फिर आपकी तरफ से क्या कार्रवाई रहेगी?
फिर नहीं पंचायत में आके धरना था।
ठीक।
यही नहीं, क्षेत्र के विधायक राणा विक्रम सिंह को भी इस विषय में अवगत कराया गया है, पर अभी तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। ग्रामीणों ने ग्राम पंचायत पहुंचकर सुशासन टीम को अवगत करवाया है। साथ ही ग्रामीणों ने बताया है कि अगर हमें ग्राम पंचायत द्वारा पट्टे नहीं दिए गए तो ग्राम पंचायत में बैठकर धरना प्रदर्शन करेंगे। मौके पर पटवारी नितेश शर्मा ने पहुंचकर पंचनामा बनाकर तैयार किया है। साथ ही आश्वासन दिया गया है कि दो या तीन दिन में सर्वे नंबर चार सौ छब्बीस का सीमांकन करवाकर जल्दी ग्राम पंचायत को सौंप दिया जाएगा। आखिर यह देखना दिलचस्प होगा कि क्या गरीब उनके हक के लिए दर दर की ठोकरें खाते रहेंगे या इनकी ओर जिम्मेदार अधिकारी ध्यान देंगे या कागजों में लिपापोती कर मामले को रफा दफा कर दिया जाएगा। INBCN news के लिए आगर मालवा से अंकित दुबे की रिपोर्ट।
शिक्षा बचाओ मंच मध्य प्रदेश द्वारा अमरकंटक से भोपाल तक चौंतीस जिलों में शिक्षा बचाओ यात्रा निकाली जा रही। इस यात्रा का आगमन आज देवेंद्र नगर में हुआ।
इस यात्रा में मोहनदास नागवानी, जुगली किशोर मिश्रा, धर्मेंद्र शर्मा, सत्यनारायण सोनी उपस्थित रहे। शिक्षा बचाओ यात्रा का मूल उद्देश्य समाज के विभिन्न वर्गों से बातचीत एवं मंथन का ऐसी संभावना को तलाशना है जहां हम बच्चों का बचपन वापस लौटा सके और उनकी शैक्षणिक हत्या होने से रोक पाए। साथ ही विगत एक वर्ष से corona काल के चलते हमारा शिक्षा का ढांचा जिस पूरी तरह से ध्वस्त हुआ है, उसे देखते हुए कक्षा एक से आठ तक के विद्यालय को अतिशीघ्र खोला जाए। बच्चों के लिए स्कूल महत्वपूर्ण है, न कि मोबाइल से पढ़ाई। कार्यक्रम में doctor Abhishek Jain, B M O Somprabha Rana, नगर के प्रबुद्धजन निजी विद्यालय के संचालक, शिक्षक व शिक्षिकाएं सहित मीडिया कर्मी उपस्थित रहे। कार्यक्रम के दौरान पन्ना जिले के रक्तदान के लिए लोगों को प्रेरित करने वाले समाज सेवी राम बिहारी गोस्वामी का सम्मान किया गया। कार्यक्रम का संचालन सुरेंद्र प्रताप सिंह द्वारा व आभार प्रदर्शन मनीष यादव पूर्व जिलाध्यक्ष प्राइवेट एसोसिएशन पन्ना द्वारा किया गया।
को क्यों नहीं? और शिक्षा में भी नौवीं ऑनवर्ड सभी क्लासेस चालू हैं, तो कक्षा एक से आठ के बच्चे स्कूल क्यों नहीं जा रहे? हम इस विचार को लेके, इस समस्या को लेके आपके सामने हैं। साथ ही हम समाधान के तौर पे भी ऑप्शन दे रहे हैं कि स्कूल बंदी के निर्णय उसे राज्य स्तर पर न लेके, जैसे अन्य सेक्टर्स की बंदी के निर्णय किसी जिले के कलेक्टर के द्वारा वहां की corona की सिचुएशन को, इन्फेक्शन को, प्रसार को देखकर लिए जाते हैं, तो एक से आठ तक के स्कूलों के खोलने या स्कूल बंदी के निर्णय उस क्षेत्र विशेष की corona की इन्फेक्शन को देखते हुए लिए जाए। साथ में जो स्कूल का पूरा स्टाफ है उसका जो corona टेस्ट है एक नियमित अंतराल में कराएं, उनका वैक्सीनेशन कराएं, एस ओ पी हो, हेल्थ डिपार्टमेंट, मेडिकल साइंस जो भी एस ओ पी देती हैं उसके तहत हम स्कूल खोलें और बच्चों को स्कूल आने। एक अभिन्न अंग जो बच्चे प्राइवेट स्कूलों में बी पी एल के तहत पढ़ रहे हैं वो भी है। लगभग अट्ठाईस हजार प्राइवेट स्कूलों में साढ़े आठ लाख बी पी एल के बच्चे पढ़ रहे हैं, जिनकी फीस गवर्नमेंट देती है। स्कूलों को फीस तो मिल जाएगी, लेकिन वे बच्चे मुख्य धारा से अलग हो चुके, क्योंकि वे गरीब तबके के बच्चे हैं और उन्होंने एक साल से न वे हमारे समाज, हमारे देश की धरोहर और समाज और देश का भविष्य है। इनकी प्रॉपर ग्रूमिंग, उनका शिक्षा दीक्षा बहुत जरूरी है। विगत एक वर्ष में
दिशा निर्देश तय नहीं कर सकते कि मैं अपनी शिक्षा निर्बाध रूप से जारी रख सकूं। इसी विचार, इसी उद्देश्य, इसी जन जागरण के लिए ये शिक्षा ऐसी भूमिका में है। विगत डेढ़ साल से आपने अनवरत श्रम करके और इस corona काल में अगर सबसे ज्यादा सक्रियता किसी वर्ग ने दिखाई है तो हमारे आदरणीय मीडिया कर्मी हैं, जिन्होंने एक एक खबर को बेबाक तरीके से समाज के सामने पहुंचाया। मैं आपका हार्दिक वंदन अभिनंदन करता हूं।
सबसे पहले आप ब्रीफ कर दीजिए ना।
तीन अप्रैल मां नर्मदा के उद्गम स्थल अमरकंटक से शिक्षा बचाओ बचपन बचाओ यात्रा की हमने शुरुआत की और राजेंद्र ग्राम, अनूपपुर, डिंडोरी, उमरिया, शहडोल, शाहपुरा, सीधी, रीवा, सतना होते हुए हम यहाँ पर आज पन्ना में उपस्थित हैं। दोस्तों, इस यात्रा का मूल उद्देश्य शिक्षा, जो बच्चों की प्रारंभिक शिक्षा है, उस पर समाज को चिंतन मनन के लिए प्रेरित करना है और एक से आठ के विद्यालय खोलने के लिए समाज में एक राय, एक रूपता कायम करने के लिए हम इस यात्रा पर निकले हैं। आप जानते हैं कि बचपन बहुत महत्वपूर्ण है। बचपन वो समय है जब बच्चे सीख रहे हैं और जीवन में आगे बढ़कर सीखेंगे। आज निसंदेह एक ऐसा काल है जिसमें एक महामारी इस समाज में अभी फैली हुई, लेकिन इस समाज को उस महामारी से लड़ने में अपने बच्चों को नहीं भूलना चाहिए। पूरा समाज लड़ रहा है तो बच्चे भी लड़ रहे हैं।
BCN news के लिए पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।
BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।